हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और मज़े से पढ़ाई कर रहे होंगे। और उम्मीद यह भी करता हूं कि आप लोग पिछला वीडियो देख कर आए होंगे जहां पर हमने चर्चा की थी cell the unit of life पर। अगर आप लोगों ने वह वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और अब बिना टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक the living world, जिसमें हम सबसे पहले देखेंगे कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म है तो उसके डिफाइनिंग फीचर क्या होंगे। तो उसके डिफाइनिंग फीचर होंगे मेटाबॉलिज्म, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन और कॉन्शियसनेस। और उसके जो नॉन डिफाइनिंग फीचर होंगे वह है ग्रोथ और रिप्रोडक्शन। इसके बाद हम देखते हैं टैक्सोनॉमी। आप जब the living world chapter पढ़ रहे होंगे तो आपको ये चार वर्ड बहुत बार देखने को मिले होंगे, है करेक्टराइजेशन, आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन और नॉमेनक्लेचर। यह बार बार रिपीट किए गए शब्द हैं जो the living world chapter में बार बार आए हैं। तो इन्हीं चार वर्ड को मिलाकर टैक्सोनॉमी बनती है। जैसे अगर हम किसी ऑर्गेनिज्म को देखते हैं तो हम पहले उसके करेक्टर को देखते हैं, उसके बाद हम आइडेंटिफिकेशन करते हैं, फिर उसका हम क्लासिफिकेशन करते हैं और फिर हम उसका नॉमेनक्लेचर करते हैं और इसी को हम टैक्सोनॉमी बोलते हैं। इसके बाद जो बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर है इसको दिया था कैरोलस लीनियस ने। इसके बाद हम देखते हैं टैक्सोनॉमिकल हायरार्की। टैक्सो टैक्सोनॉमिकल हायरार्की को याद करने के लिए ट्रिक है कि विराट कोहली तो आप सभी लोग जानते होंगे, तो विराट कोहली क्रिकेट खेलता है फ्लैट ग्राउंड्स पर, तो Kohli plays cricket on flat grounds. Kohli के के से किंगडम, प्लेज के पी से फाइलम, क्रिकेट के सी से क्लास, ऑन के ओ से ऑर्डर, फ्लैट के एफ से फैमिली और ग्राउंड के जी से जीनस और एस से स्पीसीज। यह जो है यह है टैक्सोनॉमिकल हायरार्की। अगर हम किंगडम को देखते हैं तो यह लार्जेस्ट होता है और जो हम स्पीसीज को देखते हैं यह स्मॉलेस्ट होता है। और जब हम ऊपर से नीचे की ओर आते हैं, किंगडम से स्पीसीज की ओर आते हैं, तो सिमिलरिटीज बढ़ती हैं। अब उम्मीद करता हूँ इस ट्रिक के बाद से आप टैक्सोनॉमिकल हायरार्की जो है इसे नहीं भूलेंगे। अब हम बात करते हैं टैक्सोनॉमिकल एड्स की। तो टैक्सोनॉमिकल एड्स क्या है? जैसे हम किसी ऑर्गेनिज्म के बारे में संपूर्ण जानकारी अगर हम इकट्ठा करते हैं तो हम कैसे इकट्ठा कर सकते हैं? एक तो प्रिजर्वेशन से, अर्थात कोई जीव है वह मर गया है उससे हम पूरी जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं, या फिर कोई जीव है वह जिंदा है उससे हम पूरी जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं, या फिर हम किसी बुक से उस जीव के बारे में पढ़ के जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। तो टैक्सोनॉमिकल एड जो है इसमें जो तीन है, एक है प्रिजर्वेशन, एक है कंजर्वेशन और दूसरा है लिटरेचर। प्रिजर्वेशन जो होता है इसमें डेड ऑर्गेनिज्म होते हैं, कंजर्वेशन में लिविंग ऑर्गेनिज्म से जानकारी इकट्ठा करते हैं और लिटरेचर यानी कि बुक से। अब हम बात करते हैं प्रिजर्वेशन की। प्रिजर्वेशन में दो चीज़ें आती हैं, एक तो हर्बेरियम और एक म्यूजियम। यहाँ से हम किसी ऑर्गेनिज्म के बारे में जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। हर्बेरियम जो है तो हर्ब, तो हर्ब यानी कि प्लांट्स, प्लांट्स के बारे में अगर हमें जानकारी इकट्ठा करनी है तो हम हर्बेरियम से कर सकते हैं। इसके अलावा म्यूजियम, म्यूजियम में प्लांट्स और एनिमल्स दोनों की जानकारी मिल सकती है। लेकिन प्रिजर्वेशन है तो प्रिजर्वेशन में डेड प्लांट्स और डेड प्लांट्स एनिमल की जानकारी ही इकट्ठा कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करते हैं कंजर्वेशन की, कंजर्वेशन में एक तो होता है बॉटेनिकल गार्डन और कंजर्वेशन में लिविंग ऑर्गेनिज्म की जानकारी हम इकट्ठा करते हैं। तो एक तो बॉटेनिकल गार्डन से हमें लिविंग जो लाइव प्लांट्स हैं, जो जीवित प्लांट हैं, उनकी जानकारी इकट्ठा होगी। अब एनसीईआरटी में तीन बॉटेनिकल गार्डन दिए गए हैं। एक तो है क्यू बॉटेनिकल गार्डन जो कि इंग्लैंड में स्थित है, और दो इंडिया में हैं, एक है इंडियन बॉटेनिकल गार्डन और एक है नेशनल बॉटेनिकल गार्डन। अब हम इसे याद कैसे करेंगे, तो क्यू बॉटेनिकल गार्डन जो है ये तो इंग्लैंड में है। इसके बाद इंडियन और नेशनल ये जो दो बॉटेनिकल गार्डन है ये इंडिया में है। तो नेशनल के एल से लखनऊ का एल, तो नेशनल बॉटेनिकल गार्डन लखनऊ में स्थित है और इंडियन बॉटेनिकल गार्डन हावड़ा कोलकाता में स्थित है। इसके बाद हम बात करते हैं लिटरेचर की। लिटरेचर में हम यानी कि बुक से या बुक कहीं पे कोई लिखी हुई चीज़ों से हम जानकारी इकट्ठा करते हैं। तो तीन तरीके हैं इसमें, एक तो फ्लोरा, या दिखने से ही लग रहा है प्लांट्स, तो अगर हम फ्लोरा से जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं प्लांट्स के बारे में। मैनुअल्स, मैनुअल्स के मैन को उल्टा कर दो तो आ जाएगा नाम, यानी कि नेम ऑफ स्पीसीज। मैनुअल से हम स्पीसीज के नाम की जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। और मोनोग्राफ, मोनो मीन्स होता है वन, तो अबाउट वन टैक्सा, एक टैक्सा की जानकारी अगर हमें हासिल करनी है तो हम मोनोग्राफ से देखेंगे। इसके बाद हम देखते हैं कुछ फुल फॉर्म। आईसीबीएन का फुल फॉर्म क्या होता है, तो international code for botanical nomenclature. और जो आईसीजेडएन है इसका जो फुल फॉर्म है, इसका फुल फॉर्म होगा international code for zoological nomenclature.
अब हम बात करते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ स्पीसीज। ये किसने दिया? ये दिया था अर्नेस्ट मायर ने। और टर्म जो स्पीसीज है ये दिया था जॉन रे ने। इसी के साथ में हमने इस चैप्टर की लगभग चीज़ें कवर कर ली हैं। और अगर आपको इसमें कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। और अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में।